अस्सलाम वालेकुम। आज हम लेकर आए हैं Ramzan और Eid के लिए बहुत ही स्पेशल रेसिपी है जो Ramzan में और Eid पर सभी के घर में बनाई जाती है। तो आज हम इस वीडियो में दो रेसिपी लेकर आए हैं, मीठे दही बड़े जिसे Madhuban vada भी कहते हैं और शादी में तो बहुत ही ज़्यादा ये ट्रेंड में चल रहे हैं, इन्हें सभी पसंद करते हैं, और तीखे दही बड़े। तो सबसे पहले हम इस वीडियो में बताएंगे मीठे दही बड़े कैसे बनते हैं, घर में आप आसानी से बना सकते हैं। जैसे शादियों वाले मीठे दही बड़े होते हैं वो आप घर में ईज़िली बना सकते हैं, कैसे बनाए जाते हैं तो पूरी वीडियो ध्यान से देखोगे तो आपको पता चल जाएगा। सबसे पहले हम दही को गाढ़ा करने के लिए एक छन्ना लेंगे और इसके अंदर दही डाल लेंगे। तो मैंने ये एक किलो दही ली है। दही को छन्ने के अंदर डालकर इसका जितना भी एक्स्ट्रा पानी होगा सारा पानी हमें निकाल लेना है। दही को छन्ने के अंदर डालकर हम इसी तरह से छोड़ देंगे। इतने हम मसाला तैयार कर लेते हैं। मीठे दही बड़े के लिए हम मसाला तैयार करेंगे। इसके लिए अंदर दो छोटी चम्मच जीरा डालेंगे, एक छोटी चम्मच साबुत धनिया डालना है और आधा छोटी चम्मच अजवाइन डालेंगे, पाँच लौंग लेंगे और गिनकर बीस काली मिर्च डालनी है। इन सारे मसालों को हमें हल्का सा रोस्ट करना है। गैस को ऑन कर देंगे और लो फ्लेम पर यानी कि हल्की आंच पर इन्हें हल्का सा इधर उधर करते हुए इस तरह से हल्की सी इसके अंदर खुशबू आने लगेगी। सिर्फ इतना ही ना हमें ड्राई रोस्ट करना है। सिर्फ इतना ड्राई रोस्ट करेंगे, अगर हम मसालों को हाथ में लेंगे तो हमारा हाथ नहीं जलेगा। अब ये हल्का ड्राई रोस्ट हो गए हैं, गैस को बंद कर देंगे और इन्हें ठंडा करके ग्राइंड कर लेंगे। ये हमने ग्राइंड कर लिया है इस तरह का दरदरा सा हमें इन्हें पीसना है। आप सिलबट्टे पर भी पीस सकते हैं या मिक्सी कर मिक्सी के अंदर भी ग्राइंड कर सकते हैं। अब इसके अंदर हम टू पिंच हींग डालेंगे। हींग से बहुत ही अच्छा इसके अंदर फ्लेवर आएगा। ये मसाला आप हैंड टू हैंड तैयार कर सकते हैं बहुत ही जल्दी करके। टू पिंच हींग डालेंगे और एक छोटी चम्मच डालेंगे चिली फ्लेक्स फुल भर के, कुटी हुई मिर्च होती है वो ऐड कर देंगे। और एक छोटी चम्मच डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च, ये कलर के लिए डालेंगे, इससे कलर बहुत अच्छा लगता है। दो छोटी चम्मच काला नमक डालेंगे, काला नमक से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और आधा छोटी चम्मच नमक डालेंगे, सादा नमक। ये सारे मसाले डालने के बाद अब इस मसाले को खूब अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो ये बहुत ही टेस्टी मसाला तैयार होगा। आप इस तरीके से दही बड़े का मसाला तैयार कर लें, फटाफट ये तैयार हो जाता है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। अगर हम ये मसाला डालते हैं इससे अलग हमें कुछ भी मसाला अलग से डालना नहीं होता। आप इस मसाले को बनाकर एयर टाइट डब्बे में स्टोर करके भी रख सकते हैं। ये मसाला रेडी हो गया है। अब हम तैयारी करते हैं दही बड़े की। तो दही बड़े कैसे बनते हैं, सबसे पहले हम एक पैन लेंगे, इसके अंदर देसी घी ऐड करेंगे एक से दो चम्मच। और ये हमने काजू बादाम ले लिए हैं। काजू बादाम पैन के अंदर डालकर हल्का सा इन्हें फ्राई कर लेंगे। गैस को मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर जब इनमें हल्का सा कलर आ जाएगा फ़ौरन इन्हें तेज़ी से बाहर निकाल लेना है और निकाल कर इसे एक बर्तन के अंदर ठंडा कर लेंगे। अब ये फ्राई हो गए हैं, इसी तरह का हमें लाइट कलर चाहिए था। अब ये हमने दाल ले ली है, डेढ़ कप मेजरिंग कप के हिसाब से मूंग की दाल लेंगे और आधा कप उड़द दाल। दोनों दाल हमने मिक्स करके पूरी रात के लिए भिगो दी थी। वैसे आप दो तीन घंटे के लिए भी भिगो सकते हैं, अच्छे से फूल गई है ये। या फिर खाली आप मूंग की दाल के भी बना सकते हैं। मूंग की दाल के भी बहुत अच्छे दही बड़े बनते हैं। अब इन्हें हमें ग्राइंड कर लेना है। एक मिक्सर लेंगे और इसके अंदर दाल डालेंगे। दाल डालकर अगर आपको जितनी ज़रूरत होगी थोड़ा सा पानी ऐड करके इसके अंदर इन्हें ग्राइंड कर लें। ज़्यादा पानी नहीं डालना, सिर्फ हल्का सा इस तरह से डालना है कि दाल अच्छे से ग्राइंड हो जाए। जितनी भी दाल हमने इस तरह से ग्राइंड कर ली है, बिल्कुल चिकनी सी इस तरह की हमें दाल ग्राइंड करनी है। अब इसे हम फेंटेंगे। आप इसे हाथ से भी फेंट सकते हैं या फिर अगर आपके पास मशीन है तो आप ब्लेंडर से भी, मशीन से भी इसे अच्छी तरह से फेंट सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा ही ठीक लगे तो आप इसके अंदर थोड़ा सा एक दो चम्मच पानी डालकर इसे फेंट सकते हैं। तो मैं इसे मशीन से फेंटूंगी और अगर मुझे ज़रूरत लगेगी कि ज़्यादा ठीक है बैटर तो इसके अंदर एक दो चम्मच पानी डाल डाल लिया था और इसे अच्छे से फेंट लिया था। अब ये बिल्कुल फ्लफ़ी फूल कर डबल हो गई है इस तरह की और कलर भी इसका बिल्कुल वाइट हो गया है। इस तरह की आपको दिखेगी तो ये बिल्कुल रेडी है। इसे हमें इस तरह से फेंट लेना है। मशीन से तो दो तीन मिनट में ही ये फेंट कर तैयार हो जाती है। इस तरह की आपको दिखाई देगी। देख सकते हैं कितना फ्लफ़ी ये हो गई है। अब ये बनकर बिल्कुल तैयार है। अब इसे हम हल्का से पानी में डालकर दिखाते हैं। ये ऊपर तैर गई है। अगर तैरेगी ऊपर तो इसका मतलब बिल्कुल सही है, या नीचे बैठ जाती है तो हमें और इसे फेंटने की ज़रूरत होती है। इस तरह से उठाएंगे और इस तरह से तेल में डालते जाएंगे। तेल को गर्म कर लेंगे, मीडियम ही रखना है तेल को गर्म। और इसके अंदर डालकर देखते हैं तो तेल बिल्कुल सही है। इसी तरह का हमें तेल गर्म चाहिए। अब इसके अंदर थोड़ी थोड़ी दूरी पर इस तरह से डालते जाएंगे। इसके अंदर बिल्कुल भी जैसे पूंछ सी निकल जाती है ना, वो नहीं निकले, बिल्कुल गोल गोल रसगुल्ले टाइप में ये दही बड़े बनकर तैयार होंगे और बहुत ही बढ़िया बनेंगे। इस तरीके से आप तेल के अंदर थोड़ी थोड़ी दूरी पर डालते जाएंगे। गैस को मीडियम ही रखें और मीडियम ही तेल गर्म होना चाहिए, ये ना हो कि ज़्यादा तेज़ गर्म कर लें। मीडियम फ्लेम पर ही हम इसे, जब इनके अंदर बहुत अच्छा सा कलर आ जाएगा गोल्डन सा, तो उन्हें इस तरह से पलटते हुए फ्राई कर लेंगे।
इनकी साइडों को चेंज कर देंगे इस तरह से। अब इनके अंदर गोल्डन कलर आ गया है, इस तरह का कलर आपको दिखाई देगा। मीडियम फ्लेम पर हमने ये फ्राई कर लिए हैं। अब सारे बड़े हमें निकाल लेने हैं, निकाल कर अब इन्हें पानी के अंदर डालेंगे। बहुत ही बढ़िया आप देख सकते हैं इनके अंदर बिल्कुल भी जैसे पूंछ से निकल जाती है।
अब एक
बर्तन के अंदर पानी लेंगे और एक चम्मच नमक डाल लेंगे। नमक डालकर इसे मिक्स कर लेंगे और अब इसके अंदर हम dahi bade डालेंगे। dahi bade पानी के अंदर छोड़ देने हैं। फ्राई करने के बाद आप dahi bade सारे पानी के अंदर डाल दें। तो मैं थोड़े से डालकर दिखा रही हूँ। और इसके ऊपर एक भारी सी प्लेट रख देंगे जिससे dahi bade पूरी तरह से पानी के अंदर डूबे रहें। इस तरह से पानी के अंदर डूबे रहेंगे तो ये जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे। अब देखते हैं दही को। दही हमने छन्नी के अंदर रखी थी तो इसका जितना भी एक्स्ट्रा पानी है सारा पानी अलग हो गया है और जो गाढ़ी दही थी वो दही बिल्कुल अलग हो गई है। हम क्रीमी टेक्सचर देने के लिए ये दही तैयार करेंगे क्योंकि हम मीठे dahi bade की दही तैयार करेंगे। सारी दही हम इसके अंदर एक बॉल के अंदर निकाल लेते हैं। ये आधा किलो दही है और अब इसके अंदर हम पिसी हुई चीनी ऐड करेंगे। आप टेस्ट के हिसाब से दो तीन चम्मच इसके अंदर पिसी हुई चीनी ऐड कर लें और इसे अच्छे से स्मूथ सा बैटर तैयार कर लेंगे। थोड़ा सा इसके अंदर दूध डाल लेंगे जितनी हमें ज़रूरत होगी, ज़्यादा पतली भी नहीं और ज़्यादा थिक भी नहीं। इस तरह का हमें ये क्रीमी टेक्सचर देना है इसके अंदर। आप चाहो तो इसके अंदर क्रीम भी मिला सकते हैं, लेकिन हमने चीनी और दूध डालकर एक बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर इसके अंदर दे दिया है। इस तरह से आप meethi dahi bade की दही तैयार कर सकते हैं। अब हमने सारा सामान रेडी कर लिया है, dahi bade लगा कर दिखाते हैं। ये पानी में अच्छे से दस मिनट के लिए हमने छोड़ दिया था, फूल बहुत ही अच्छी तरह से फूल गए हैं। हाथ पे रखना है इस तरह से और दूसरे हाथ से प्रेस करके इसका सारा एक्स्ट्रा पानी निकाल लेना है। हल्के हाथ से दबाना है और जिस बर्तन के अंदर हम इन्हें सर्व करेंगे उसके अंदर रखते जाना है और इन्हें चम्मच से हल्का सा इस तरह से तोड़ भी सकते हैं या फिर साबुत पर ऊपर से इसी तरह से गार्निशिंग कर सकते हैं। अब ऊपर से हमें इसमें दही डालेंगे, जो हमने मीठी दही तैयार की है। ये शादियों में बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में चल रहे हैं और बहुत ही मज़ा आता है, सभी इन्हें खाना पसंद करते हैं। तो आप इसे घर में इस तरह से आसानी से बना सकते हैं। अब जो मसाला तैयार किया है थोड़ा सा ऊपर से डाल लेना है और डालने के बाद फिर दोबारा हमें दही ऊपर से डालनी है, इन्हें मसाले को कवर कर देना है। ये हल्का सा ही दिखाई देता है तो अच्छा लगता है। और ऊपर से बिल्कुल बारीक ज़ीरो साइज़ के दाल से डाल लेने हैं और ड्राई फ्रूट्स जितने भी आपको पसंद हो उतने ऊपर से डाल सकते हैं। और ये बनकर रेडी हो गए हैं, बहुत ही टेस्टी इनके अंदर आता है। इस तरीके से आप घर में Ramzan में या Eid पर बना सकते हैं, सभी को पसंद आएंगे। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी? अब चलते हैं दूसरे दही बड़ा की तरफ। अब बनाएंगे तीखे चटपटे dahi bade. वो कैसे बनेंगे, इसके लिए हमने ये मेजरिंग कप लिया है। मेजरिंग कप के हिसाब से डेढ़ कप हमने मूंग की दाल और आधा कप उड़द की दाल पूरी रात के लिए भिगो दी थी। आप दो तीन घंटे के लिए भी भिगो सकते हैं। ये अच्छे से फूल गई है। अब इसे हमें पानी से निकाल लेना है और पानी से निकाल कर अब इन दोनों दालों को मिक्सी के अंदर डालकर ग्राइंड कर लेना है। पानी से निकाल कर ग्राइंड करेंगे। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो एक दो चम्मच पानी भी इसके अंदर डाल सकते हैं, अगर ज़्यादा ठीक लगे। डालकर बिल्कुल बारीक इसका पेस्ट बना लेना है। ये ना हो ये दान, इसके अंदर बिल्कुल भी दाना नहीं रहना चाहिए, बिल्कुल बारीक स्मूथ सा इन्हें ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के बाद एक बड़े से बर्तन के अंदर डालकर इसे मशीन से या फिर हाथ से इस तरह से फेंट लेंगे, जब तक ये फूल कर डबल होती है और बिल्कुल वाइट कलर हो जाता है। अब इसे पानी के अंदर डालकर देखेंगे तो ऊपर तैर गई है, तो इसका मतलब ये रेडी है। इस तरह से हमें दाल को फेंट लेना है और फेंटने के बाद अब इसके हम बड़े तैयार करेंगे। तेल के अंदर इन्हें फ्राई कर लेते हैं और देख सकते हैं इस तरह से उठाकर डालेंगे तो बहुत ही बढ़िया, इसके अंदर कोई भी पूंछ सी नहीं निकलेगी। इस तरह से भी आप दही बड़े बना सकते हैं। तेल के अंदर डालते जाएंगे और इन्हें फ्राई कर लेंगे। गैस को मीडियम रखेंगे, मीडियम फ्लेम पर इन्हें फ्राई कर लेंगे। देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया ये बिल्कुल गोल गोल रसगुल्ले टाइप भी बनकर तैयार हो गए हैं। जितने कढ़ाई के अंदर है उतने ही डालें, ज़्यादा डालने की कोशिश ना करें। अब इनकी साइडों को चेंज कर देंगे और इनके अंदर गोल्डन कलर जाएगा, लाइट गोल्डन। इतनी देर इन्हें फ्राई करना है दोनों साइड से अलट पलट करते हुए। ऐसा कलर इसके अंदर दिखाई देगा तो ये बनकर तैयार है। अब इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। बाहर निकाल कर अब इन्हें हैंड टू हैंड हम पानी के अंदर डालते जाएंगे। पानी के अंदर हम नमक डाल लेंगे, ये हमने काला नमक डाला है और थोड़ा सा इसके अंदर हींग भी डाल सकते हैं। इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके जितने भी दही बड़े हम फ्राई करते जाएंगे और पानी के अंदर डालते जाएंगे। दिखाते हैं हम तोड़कर आपको कि देख सकते हैं इसके अंदर बिल्कुल भी गांठ नहीं है और बहुत ही जालीदार ये दही बड़े बनकर तैयार हुए हैं। अब इन बड़ों को हम पानी के अंदर डाल लेंगे तो ये और भी ज़्यादा फ्लफ़ी हो जाएंगे। कम से कम 10-15 मिनट के लिए पानी के अंदर डाल देंगे और फिर दोबारा उसका उसका पानी चेंज कर देंगे। अब ये हमने दही लिया है, इसके अंदर एक चम्मच चीनी डाल देंगे एक किलो दही के अंदर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये दही बनकर रेडी हो गई है। अब इसका हम मसाला तैयार कर लेते हैं। दो चम्मच जीरा लेंगे, एक चम्मच काली मिर्च पिसी हुई और दो चम्मच काला नमक लेंगे, दो चम्मच चाट मसाला डालेंगे और दो चम्मच लाल मिर्च। अगर आपके पास चाट दही बड़े का मसाला नहीं है तो आप हैंड टू हैंड फटाफट इस तरह से भी मसाला तैयार कर सकते हैं। ये मसाला भी फटाफट तैयार हो जाता है और बहुत ही टेस्टी बनता है। इसे हम जब डालेंगे तो अलग से नमक मिर्च डालने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं होती। तो हमने इस वीडियो में दो तरह से मसाला बनाना बताया है, आप कोई सा भी मसाला बनाकर रेडी कर सकते हैं। अब ये इसे आप एयर टाइट डब्बे में भी भर के रख सकते हैं। अब ये सारा सामान रेडी हो गया है। दही और खट्टी मीठी चटनी की वीडियो मैंने पहले अपलोड की है, आप देख सकते हैं हमारे चैनल पर। तो बहुत ही बढ़िया ये सारे सामान तैयार हो गए हैं। अब हम करते हैं इसे डिश आउट। दही बड़े दिखाते हैं आपको। तो देख सकते हैं कितने बढ़िया इसके अंदर जाली बनी है, इसके अंदर बिल्कुल भी गांठ नहीं है। जैसे दही बड़ों के अंदर गांठ बन जाती है वो बिल्कुल भी नहीं बनेगी। अब इन्हें निकाल कर पानी के से इस तरह से निचोड़ लेना है, निचोड़ कर प्लेट के अंदर लगा लेना है।
अब ऊपर से दही डालेंगे। दही ज़्यादा पतली नहीं होनी चाहिए, अगर ज़्यादा पतली होगी तो दही बड़ों का टेस्ट भी अच्छा नहीं बनेगा, ख़राब हो जाएगा। अब जो हमने खट्टी मीठी चटनी बना के रखी है ये ऊपर से डाल लेंगे और थोड़ी सी खट्टी चटनी डालेंगे। खट्टी मीठी चटनी कैसे बनती है आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। बहुत ही अच्छी चटनी बनेगी अगर आप इस तरीके से बनाओगे। Ramzan के महीने में बनाइए या Eid पर बनाइए, अगर आपको पसंद आई ये वीडियो तो इस तरीके से आप बनाकर देखना। दोनों वीडियो बहुत बढ़िया हैं, दोनों रेसिपी आप दोनों रेसिपी को ट्राई करके देखेंगे तो आपको मज़ा आ जाएगा कि ये रेसिपी वाकई में बहुत ही बढ़िया है। बहुत ही सॉफ्ट ये दही बड़े बनकर तैयार हुए हैं, दिखाते हैं आपको तोड़कर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को SUBSCRIBE करके वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना और कमेंट बॉक्स में हमें अपनी राय ज़रूर देना कि हमारी ये दोनों रेसिपी आपको कैसी लगी। और एक बार बनाकर देखना, अगर पसंद आए तो चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो चैनल को SUBSCRIBE करना। अल्लाह हाफिज़।